Hello everyone, this is Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। भारत और चाइना के बीच में रिलेशन खराब है, ये बात तो तकरीबन सभी भारतीयों को पता है। साल 2024 में कुछ ऐसी घटनाएं घटी हैं जिसको देख के हम कह सकते हैं कि आने वाले कम से कम एक साल में भी भारत और चाइना के बीच में जो रिलेशन है वो अच्छा होता हुआ कहीं से दिख नहीं रहा। रिसेंटली Chinese military के द्वारा एक स्टेटमेंट दिया गया है जहां पे ये कहा गया है कि Arunachal Pradesh चाइना का एक इंटीग्रल पार्ट है। इसके रिस्पॉन्स में भारत ने भी कुछ कहा है। आज हम इस वीडियो में उसी को जानेंगे और समझेंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सुझाव है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये द इंडियन एक्सप्रेस का 18 मार्च का आर्टिकल है जहां पे आप देख सकते हैं Chinese military के द्वारा ये कहा जा रहा है कि Arunachal Pradesh चाइना का एक इंटीग्रल या इनहेरेंट पार्ट है। अब ये क्लेम अपने आप में बहुत ही बड़ा क्लेम हो जाता है। अगर हम सिर्फ साल 2024 की बात करें तो दो ऐसे इंसिडेंट हुए हैं जो कि ये बताता है कि भारत और चाइना के बीच में रिलेशन नॉर्मल कम से कम भी तो एक साल में ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा है। 8 मार्च को ऐसा न्यूज आया कि भारत ने 10,000 से भी अधिक ट्रूप्स को चाइना बॉर्डर के आसपास वाले रीजन में डिप्लॉय किया है। हालांकि इस न्यूज को अब तक ना ही तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने कहा है कि ऐसा कोई भी मूवमेंट किया गया है। इस बात को हम समझ सकते हैं कि कोई भी देश अपने डिफेंस रिलेटेड मैटर को बहुत ही कम पब्लिक डोमेन में रखता है। और दूसरा अगर हम एग्जाम्पल हम देखें तो यूएस के द्वारा या यूएस इंटेलिजेंस के द्वारा एक रिपोर्ट पब्लिश किया गया जहां पे ये बताया गया है कि भारत और चाइना के बीच में पॉसिबली एक वॉर लाइक सिचुएशन क्रिएट हो सकता है, जहां पे ऐसा बताया जा रहा है कि चाइना और पाकिस्तान एक साइड में हो सकते हैं और भारत एक तरफ रहेगा। कहने का मतलब है कि भारत शायद डुअल फ्रंट पे वॉर लड़ सकता है। अब पर्सनली मैं कभी उस मोमेंट को विटनेस नहीं करना चाहूंगा जहां पे चाइना, भारत और पाकिस्तान तीनों एक साथ एक बार वॉर में आ जाए। इसके पीछे का एक जो सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि तीनों देश एक न्यूक्लियर पावर देश हैं। यूक्रेन और रशिया के बीच में वॉर चल रहा है, उसके पीछे का वजह है कि यूक्रेन एक न्यूक्लियर पावर नहीं है। अगर यूक्रेन के पास न्यूक्लियर वेपन होता तो शायद रशिया भी उसके ऊपर अटैक नहीं करता। ईरान के बारे में यूएस या इजरायल कभी भी नहीं चाहता है कि ईरान न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करे। जितना खतरा ईरान के न्यूक्लियर वेपन से इजरायल यूएस को है, उतना ही खतरा सऊदी अरेबिया को भी है। उसके पीछे भी वजह काफी सारे हैं। तो इन अ वे अगर हम ये समझते हैं कि दो न्यूक्लियर स्टेट अगर कभी डायरेक्टली वॉर में आते हैं तो वो सिचुएशन काफी टेंस हो सकता है। चाइना के डिफेंस मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन कर्नल जैंग ने ऑफिशियली ये कहा कि Arunachal Pradesh तिब्बत का सदर्न हिस्सा है। चाइना तिब्बत को Xizang कहते हैं। अब अगर मैं ये नाम को सही प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और साथ में कर्नल जैंग ये भी कहते हैं कि वो Arunachal Pradesh को भारत ने इलीगल तरीके से उसको ऑक्यूपाई कर रखा है। अब इसके पीछे का वजह बहुत सारे हैं। अगर हम कुछ एक पॉइंट्स के ऊपर अगर हम फोकस करें तो जब से प्रेसिडेंट शी जिनपिंग चाइना के प्रेसिडेंट बने हैं, यानी कि 2013 से, उनका जो पॉलिसी है वो काफ़ी एग्रेसिव पॉलिसी है, जहां पे वो यूएस या वैसे देशों को टारगेट करते हैं या कर रहे हैं जो यूएस के काफ़ी क्लोज है या कह ले कि कुछ हद तक यूएस की तरफ टिल्टेड है। वहीं 2014 के बाद ऐसा देखा गया है गवर्नमेंट ऑफ India का ह्यूज इन्वेस्टमेंट है, खास करके नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में और एलएसी रीजन में। उसको देखते हुए जो गवर्नमेंट ऑफ चाइना है वो थोड़े से अनकंफर्टेबल है। अब इसके पीछे का वजह कहने की जरूरत नहीं है कि कोई भी अपने दुश्मन को बड़ा होता हुआ वो देखना नहीं चाहेगा। एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि चाइना का एलएसी रीजन के आसपास उनका इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट काफी अच्छा है। भारत भी बीते कुछ सालों में अपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को काफी अच्छा किए हैं और जिस तरीके से ऑल पर्पज रोड या टनल्स बनाया जा रहा है, ऐसा दिख रहा है कि घंटों घंटों का जो ट्रैवलिंग टाइम था वो हम वो अब हम मिनटों में कंप्लीट कर सकते हैं। इसी बीच अपने पीएम मोदी 9 मार्च को Arunachal Pradesh में सीला टनल का इनॉग्रेशन करते हैं। अगर मैं आप लोगों को मैप में दिखाऊं तो ये पड़ता है सीला टनल। अब अगर आप इसको आ, मैप में देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि कितना शानदार ये बनाया गया है और इससे जो मूवमेंट है अपने मिलिट्री का या जो ओवरऑल जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो काफ़ी क्विक हो जाएगा। तो कहीं पे भी वॉर होता है तो ऑफ कोर्स जो मिलिट्री होते हैं वो तो लड़ते ही लड़ते हैं, जो फोर्सेस होते हैं वो तो लड़ते ही लड़ते हैं, लेकिन जितना क्विक सामान का मूवमेंट होता है, राशन हो गया, हथियार हो गया, आप वॉर में उतना ही उतना ही ज़्यादा आप एडवांटेजियस पोजीशन पे रहते हैं। हालांकि ये कोई पहली बार नहीं है कि जब चाइना बढ़ चढ़ के अपने एरिया को वो क्लेम करता हुआ आया है, बहुत बार ऐसा भी हुआ है। और इनफैक्ट रशिया और चाइना के बीच में भी बॉर्डर डिस्प्यूट है और चाइना बढ़ चढ़ के बहुत सारे जो एरियाज रशिया के हैं या जापान के हैं उसको अपना एक इंटीग्रल पार्ट मानता है। तो इसी के रिस्पॉन्स में गवर्नमेंट ऑफ India ने कहा कि चाइना अपने मन से कुछ भी कह दे, कुछ भी कर ले, अपने मन से वो कोई भी मैप डिजाइन करके और जिस मर्जी उस एरिया को अपने में इंक्लूड कर ले, वहां तक तो वो कर सकते हैं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि Arunachal Pradesh India का एक इंटीग्रल पार्ट था, है और आगे भी रहेगा। आप प्रेजेंट गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसी से सहमत असहमत हो सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से एलएसी रीजन या नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में टनल्स वगैरह को बनाए गए हैं, अगर आप इसको खुद से पढ़ेंगे तो पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट के इस एक्शन को पर्सनली आप अप्रिशिएट करेंगे। किसी टाइम पे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को काफ़ी इग्नोर किया गया था, रोड्स वगैरह या टनल वगैरह का जो कंस्ट्रक्शन था वो नहीं हुआ था।
इनफैक्ट 1962 का वॉर को अगर आप पढ़ेंगे थोड़ा वक्त निकाल के तो आपको मालूम पड़ेगा कि जितने भी जो हमारे जवान थे वो काफ़ी ब्रेवली लड़े थे, लेकिन उस वक्त कंडीशन कुछ और था, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास था नहीं और शायद जो कोऑर्डिनेशन था कोऑर्डिनेशन भी प्रॉपर नहीं था, तो वो भी एक बहुत बड़ा वजह था कि हम उस जंग को हार गए थे। अब क्योंकि पीएम मोदी 9 मार्च को Arunachal Pradesh जाते हैं और वहां पर टनल का इनॉग्रेशन करते हैं, जिसको देखते हुए जो चाइना है वो ऑफिशियली अपनी नाराजगी को व्यक्त करता है और साथ में ये भी कहता है कि भारत और चाइना के बीच में जो टेंस सिचुएशन चल रहा है वो इस तरीके से रिजॉल्व नहीं होगा। कहने का ये मतलब है कि चाइना को ये उम्मीद था कि हमारे पीएम मोदी Arunachal Pradesh ना जाएं और चाइना अपने मन से अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को करता रहे और भारत ना करे। अब तक लगभग कुछ 21 round of high level conversation या बातचीत हो चुके हैं चाइना और भारत के बीच में गालवान वैली के बाद, लेकिन अब तक जो सिचुएशन है वो कहीं से भी रिजॉल्व होता हुआ नहीं दिख रहा। तो कहने की जरूरत नहीं है कि दोनों साइड बढ़ चढ़ के अपने अपने एरियाज में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को कर रहे हैं और इन अ वे दुनिया बस बढ़ चढ़ के पीस एंड प्रॉस्पेरिटी की बातें करते हैं। अगर आपका देश स्ट्रांग नहीं रहा, अगर आपके देश का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं रहा, आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में अगर आप पैसे इन्वेस्ट नहीं करते हैं, आपके आर्मी डिफेंस अगर आपका स्ट्रांग नहीं रहा, तो उस देश से फिर कोई नहीं डरता है। यूएस का हेजिमनी इसलिए भी है क्योंकि यूएस के जो डिफेंस है वो काफ़ी स्ट्रांग है। बहुत सारे जो यूएस में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है वो दुनिया भर को वेपन्स वगैरह बेचते हैं। तो चाहे जो कोई कितना भी कह ले, सामने वाला देश आपका बात तभी मानेगा जब आप स्ट्रांग होंगे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.